वो लोग हर जगह खूब पैसा भर भर के हर जगह पैसा भरे हैं और मेरे बच्चे के मुंह दबाए हैं वो लोग, और दबा के हम लोग के पास झूठ झूठ के क्या बोलते हैं, तुम्हारी लड़की फांसी लगा ली है। फांसी का जरा से भी निशान नहीं था कहीं कुछ।
यहाँ खबर जाती है।
मिसबा फांसी लगा ली।
कौन फोन किया था?
मेरा दामाद फ़ोन किया था। तो मैंने कैसे लगा ली? मतलब जो भी हो जल्दी दवाखाने लेके भागो, जो भी पैसा लगेगा मैं लगाऊंगा, टेंशन मत लो। तो वहाँ जैसे पहुँचा तो फ़ोन आ रहा है, अन्नू भाई जल्दी चले आओ। तो क्या बोलते हैं निजाम भाई वहाँ जाओ आराम से, लड़की तुम्हारी मर चुकी।
दहेज के बारे में जब देखो जब उसको सुनाते रहते।
अपनी बेटी की याद में इन लोगों के आंखों से आंसू रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं। दरअसल उन्नीस साल की मिसबा शेख अब इस दुनिया में नहीं रही। मिसबा के परिवार वालों ने ससुराल वालों पर आरोप लगाया है कि हमने लाल जोड़े में दुल्हन भेजी थी और वहां से सफेद कफन में लिपटी मिसबा की लाश आई। पूरा मामला bhiwandi शहर का है, जहां डेढ़ साल पहले ही मिसबा शेख की शादी बड़ी ही धूमधाम से वसई के रहने वाले अकरम शेख से हुई थी। मगर तीन अप्रैल को मिसबा के परिवार वालों को ससुराल वालों का फोन आया कि आप लोग जल्दी से आ जाइए, जिसके बाद मिसबा के परिवार वाले जब ससुराल पहुंचे तो देखा कि मिसबा इस दुनिया को छोड़ चली गई थी। मिसबा के परिवार वालों ने ससुराल वालों पर मिसबा की मौत का आरोप लगाया है, मगर अभी तक इस पूरे मामले को लेकर मिसबा के परिवार वालों ने किसी तरह की कानूनी कार्रवाई नहीं की है। हालांकि पोस्टमार्टम का इंतजार किया जा रहा है और पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद ही खुलासा होगा कि आखिर मिसबा की मौत कैसे हुई है। क्या मिसबा ने खुद जान दी है या फिर उसकी हत्या की गई है। बहरहाल मिसबा के परिवार वालों ने ससुराल वालों पर आरोप लगाते हुए मीडिया से क्या बातचीत की है, आपको सुनाते हैं।
लड़की ने जो फांसी लगाया ऐसा बोला जा रहा है, तो क्या था पूरा मामला उसके बारे में बताइए।
आज मैं गया था बाहर गाड़ी लेके, तो मैं जैसे पाइपलाइन पहुंचा bhiwandi, उल्हासनगर से होके आ रहा था, तो बोले खालू जल्दी चले आओ, मिसबा फांसी लगा ली।
हम्म। कौन फ़ोन किया था?
मेरा दामाद फ़ोन किया था।
हम्म।
तो मैंने कैसे लगा ली? मतलब जो भी हो जल्दी दवाखाने लेके भागो, जो भी पैसा लगेगा मैं लगाऊंगा, टेंशन मत लो। तो ये लोग पहले सरकारी दवाखाना भागे, तो मैं बोले कि
आपको क्या बोल के बुलाया गया? सांस चल रही है, जिंदा है क्या?
हाँ, मेरे को बोले कि जल्दी चले आओ, उसकी सांस चल रही है, सब ठीक है, जल्दी आओ। मैंने ठीक है आ रहा हूँ। तो आया, बच्चे लोग को लिया, भागा मैं अकेले ही गाड़ी लेके गया। वहाँ जैसे पहुँचा तो फ़ोन आ रहा है, अन्नू भाई जल्दी चले आओ। तो क्या बोलते हैं निजाम भाई वहाँ जाओ आराम से, लड़की तुम्हारी मर चुकी है।
अच्छा।
हाँ, तो मैंने ठीक है। जब हड़बड़ा गया, जब वहाँ गया तो डॉक्टर देखा तो उसकी शरीर गर्म थी। अब बोल रहे तीन बजे से मिट्टी हुई है। अगर तीन बजे से हुई होती तो शरीर ठंडी हो जाती, तीन बजे से और पाँच बजे में बहुत फ़र्क पड़ता है।
हम्म।
तो मैं डॉक्टर लोग को चिल्लाया, डॉक्टर देखो कायदे से मेरी लड़की को अभी शरीर गर्म है।
गले पे कुछ उसका निशान विशान था?
नहीं, गले पे निशान वगैरह कुछ नहीं था। तो उसका
इस बारे में निशान को लेकर कुछ बात हुई डॉक्टर से आपकी?
डॉक्टर से निशान में बात हुई, डॉक्टर साहब बोले देखो निशान लगा है। मैं बोला निशान नहीं लगा डॉक्टर साहब, ये मैल है, अगर निशान लगा तो, तो उसको जुबान बाहर आता, कुछ भी होता।
हम्म।
तो बोले नहीं ऐसा नहीं होता, बोले कि जो पंखे से लटकते हैं, रस्सी वगैरह रहती तो गड़ता है, अगर कोई इसको गला दबाया होता तो नाखून वगैरह लगा होता, तो इसको पहले इसको दबाए गला, फिर उसको टांगे।
तो बॉडी आप कब लेकर आए?
बॉडी में एक बजे लगभग लेके आया, साढ़े नौ बजे पोस्टमार्टम हो चुका था, एक बजे रात को लेके आया।
तो उसके लड़की के परिवार वाले वहाँ के, उसके सास ससुर कोई यहाँ पे आया?
कोई नहीं आया यहाँ पे। मैं गया बॉडी लेके उसके घर, वहाँ से अपनी नतनी को लिया, बॉडी लेके चला आया bhiwandi.
इस सब मामले को लेकर आपका आरोप क्या है, क्या आपको लग रहा है?
मेरा आरोप यही है कि मेरी लड़की को वो लोग मारे हैं, सब सेटलमेंट करके वो लोग मेरे खून किए हैं, जो कि वो पहले से वो नापसंद था मेरी लड़की को। उसके माँ बाप मेरी लड़की के साथ ज़बरदस्ती शादी किए हैं, वो दूसरे के चक्कर में हमेशा परेशान रहता है। मेरी लड़की हमेशा बताती थी पापा मेरा ख्याल नहीं करता, वो दूसरे के ही चक्कर में रहता है।
तो एफ I R वगैरह कुछ हुई है या फिर पोस्टमार्टम की रिपोर्ट आने के बाद होगी?
नहीं नहीं, रिपोर्ट पोस्टमार्टम के आने के बाद ही होगी, अभी कोई रिपोर्ट अभी बोले एक दो दिन बाद आप मिट्टी उट्टी कर लीजिए, फिर हम बुलाएंगे।
तो कब आएगी रिपोर्ट? हाशिम भाई, जो आज हादसा हुआ है, जो लड़की ने फांसी लगाई है, इनका आरोप है कि लड़के वालों की तरफ आरोप है कि उन वो लोग का इसमें हाथ है, तो उस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
पहली बात तो मैं ये कहना चाहूँगा कि आज जिस तरह से ससुराल वालों की तरफ से लड़की के को टॉर्चर, मेंटली टॉर्चर किया जा रहा है, एक गरीब आदमी रिक्शा चलाकर अपनी मेहनत और मशक्क़त को एक एक रुपया बचाकर अपनी लड़की की शादी करता है और उसके साथ में ऐसा हादसा पेश आता है, ये तो जांच का विषय बनता है। लेकिन इसमें शासन प्रशासन कुछ अभी क्या बोलते कोई कोऑपरेट हो नहीं रहा इधर पे एक गरीब आदमी के साथ में।
नहीं, कॉपरेट कैसे होगा हाशिम भाई, क्योंकि अभी पोस्टमार्टम रिपोर्ट नहीं आई है तो कैसे कॉपरेट होगा ना, वो तो आने के बाद होगा ना।
हाँ, कोऑपरेट तो हाँ, ये चीज़ तो कोऑपरेट नहीं हो रहा, लेकिन अभी वहाँ से भी अपने को कोई सपोर्ट और कोई मतलब एक आश्वासन नहीं मिला कि तुम्हारे साथ में ये होएगा।
यहाँ पर क्या हुआ है, क्या मामला हुआ?
जब से शादी हुई जब से ये लोग सता रहे हैं मेरे भैया को। दहेज के बारे में जब देखो जब उसको सुनाते रहते थे, जब देखो जब उसको सुना तानाशाही देते रहते थे, हमेशा ताना देते थे कि मैं अपने लड़की के सात लाख में करी, अपने लड़की के आठ लाख में करी, मेरी लड़की ये दी वो दी, तुम्हारे अब्बू ये नहीं दिए वो नहीं दिए, जब देखो जब यही बात बोलते रहते थे। और उसका आदमी जब से लड़की हो गई पैदा, जब से और उन लोग को तकलीफ हो गई और जलन, और मेरे बच्चे को सुनाते रहते थे। घर के पूरा काम भी करती थी फिर भी उसको सुनाते रहते थे चौबीस घंटा हमेशा।
तो किस तरह का टोचन देता था, क्या बोलता था, मारता वारता था?
दहेज के बारे में काम करते रहते थे फिर भी उसको टोचन देते रहता था, और दहेज के बारे में जो देखो जब सुनाते रहता था।
एक दिन वहाँ बेटा का ब्याह हुआ था, हम लोग गए थे वहाँ, वहाँ बात हुई, बात करने हम लोग समझाए उनको कि भाई देखो अब जो शादी ब्याह हो गया है, अपने घर में जो तुम्हारे उनको था वो तुमको दिए मिला, जो इतने भी शुक्रिया करो। बोले अरे आज के दौर में लोग इतना इतना देते हैं, क्या दिए क्या नहीं दिए, हमको इससे मतलब नहीं है, ले कैश चाहिए।
कैश चाहिए।
कैश कहाँ से इंसान पाएगा, पहले ही मांगना था तो पहले कैश मांग लेते ना, कहाँ से पाएगा। इतना समझाए बुझाए बच्ची को समझा बुझा के विदा करे, हमारा तो मतलब था छुड़ाना, लेकिन सोचे कि जाने दो क्या छुड़ाएं, एक दफा और भेज के देखते हैं। ये दोबारा वहां से गई है, तब से बच्ची वापस आई नहीं है। जब से लड़की पैदा हुई जब से इन लोग और सता रहे हैं उसको। हाँ, उसको एक अंडा वो लड़की खाई उबाल के, उसका ससुर इतनी गंदी गाली दिया। जब ये पंचायत बैठी मैं उनके ससुर को बोली तुमने एक लड़की एक अंडे के लिए इतनी गंदी लड़की को गाली दी, तुम बोलते मेरी बेटी नहीं बहू है, मेरी बहू नहीं मेरी बेटी है, और तुमने इतनी गंदी, कोई अपनी बहू कितनी गंदी गाली देता है एक अंडे के लिए? लेकिन तुम्हारे समझ में नहीं आ रहा है, तुम्हारे पास भी बेटी है ना, जरा समझो। बोले मैं वो बीमार रहे हजार रहे मेरे से मतलब नहीं है, वो मेरे को काम करना चाहिए। मेरी वो बीमार रहेगी तब भी काम करेगी, मेरे सामने की बातें नहीं, बुला लो पूछ लो सामने, सही है कि झूठ है, मैं झूठ नहीं बोली हूँ।
बोले दवा खा खा।
दवा खा के वो काम करे, लेकिन मेरे को काम चाहिए। हाँ
आपा क्या हुआ, उनके लोग उनके ससुराल वाले आए क्या,
नहीं कोई नहीं आया,
नहीं, कोई नहीं आया, कोई नहीं आया।
क्या कर रहे वो लोग, कहाँ है?
वो लोग हर जगह खूब पैसा भर भर के, हर जगह पैसा भरे हैं और मेरे बच्चे को मुंह दबाए हैं वो लोग।
सब सो रहे घर में।
और दबा के हम लोग के पास झूठ झूठ के क्या बोलते हैं, तुम्हारी लड़की फांसी लगा ली है। फांसी का जरा से भी निशान नहीं था, कहीं कुछ भी निशान नहीं था।
यहाँ खबर क्या दी है पहले
मैं गई तो पूरा अगर फांसी लगा होता तो जुबान निकलता, आंख में कुछ तो होता, पूरा ऐसे मुंह से एकदम बंद था, खाली जैसे सांस न ले पाए ऐसे मुंह दबा देते वैसे हुआ था उसको।
खबर यहाँ,
आदमी हमेशा घोंसता था, हमेशा।
हम लोग औचित पाड़े वाले सब बच्चे लोग ये चाहते हैं, वो हमारे मोहल्ले की बच्ची थी, हमको इंसाफ चाहिए। हमको शासन प्रशासन से भी ऊपर भरोसा है, लेकिन हमको इंसाफ चाहिए। वो लड़की को ऐसे उन लोग भेज दिए, घर गए, एक आदमी झांकने नहीं आया, उसके छोटे छोटे बच्चे हैं एक, उसको कौन झेलेगा। जब से शादी हुई है जब से वो आदमी परेशान कर रहा है। एक दो कितनी दो बार पंचायत हुई,
तीन
हाँ दो दो बार तीन
दो तीन बार
बार, तीन बार,
बार तीन बार
पंचायत हुई, वो आदमी झांकने नहीं आ रहा।
तीन बार।
वो बोल रहा हमको सोने की चैन दो, चांदी की चैन दो। अबे जब साम
अभी भी ये बोलता था।
हाँ ना
बोलता था ना,
हाँ
बोला, हाँ
उसका कहना है हमको दहेज दो।
हाँ बोलता था।
जब वो आदमी रिक्शा चलाता है, जब उसको पहले बताए थे शादी के पहले कि वो रिक्शा चलाता है, उसके लिए उतना पैसा नहीं है, फिर भी लोग उसको इतना टॉर्चर करते थे। आज उसको दुल्हन के बन के गई थी और कफन पहना के भेज दिए और कोई झांकने तक नहीं आए।
सब घर में सो रहे आराम से।
तो हमको शासन प्रशासन से यही चाहिए कि हमको इंसाफ मिलना चाहिए और जो हमारी बच्ची के साथ हुआ आइंदा और किसी के साथ नहीं होना चाहिए।
और।